हरे कृष्णा, आज की कथा में आप सभी भक्तों का हार्दिक स्वागत है, भगवान श्री कृष्ण और शीमती राधारानी की गृपा सदैव आप और आपके समस्त परिवार पर बनी रहे। दो जून दो हजार चौविस आज है रवीवार का दिन और आज आप सुनेंगे जेश्ट मास की कथा का दस्वाध्याएं और आज है जेश्ट मास की कृष्ण पक्ष की अपरा एकादशी तो अगर आप एकादशी वरत की कथा सुनना चाहते हैं या फिर पूजाविदी पन हो ही गया है तो उसके वदिका यही उपाय है कि गौव ब्रामभणादी की विशेश रूप से हिंसा का अभियान चलाया जाए श्री नारत जी कहते हैं हे राजन कंस ने दैत्यों को यह करने की आग्या दे दी तब इस प्रकार उसका आदेश पाकर वे महान उद्भट द दैत्य आकाश में उड़ चले और गौव ब्रामभणादी को पीड़ा देने लगे तथा नवजात बालकों की हत्या करने लगे समुद्र पर्यांत समस्त भू मंडल में वे इच्छानुसार रूप धारन करने वाले दैत्य सर्पों और चूहों की तरह घर-घर में घुसने और विचरने लगे अब उद्भट दैत्यतों स्वभाव से ही कुमार्ग कामी होते हैं उस पर भी उन्हें कंस की और से प्रेरना प्राप्त हो गई थी अब एक तो बंदर फिर वो सराब भी पीले और उस पर भी उसे बिच्छु डंक मार दे तो उसकी चपलता के लिए क्या कहना यही दशा उन दैत्यों की थी वे भूत ग्रस्त से हो गए थे नारत जी कहते हैं कि हे विदेह कुलनंदन हे मैथिल नरेश हे विश्णुभक्त हे धर्मात्माव में मुख्य हे परमतपस्वी हे प्रतापी हे अंगराज हे भूलाश्व जनक भू मंडल पर साधू संतों कि यह अभेलना धर्म अर्थ काम और मोक्ष इन चारों पुरिशार्थों का संपुडत्या नाश कर देती हैं अब जहां एक तरफ कंश के द्यत्य अत्याचार कर रहे थे वहीं दूसरी तरफ गोष्ट में विद्यमान नंद जी ने अपने घर में पुत्रोस्व होने का प्रातेहकाल ब्रामभणों को बुलवाया और स्वस्ति वाचन पुर्वक मंगल कारे करवाया विदि पुर्वक जात कर्म संसकार संपन्य करके महा मनस्वी नंद राज ने ब्रामभणों को आनंद पुर्वक दक्षना देने के साथ ही एक लाख गववेदान की और फिर एक कोस लंबी भूमी में सब्त धानियों के परवत खड़े किये गए और उनके शिखर रतनों और सुवरणों से सजित किये गए उनके साथ सरस एवं स्निक्द पदार्थ भी थे वे सब परवत नंद जी ने विनीत भाव से ब्रामभणों को दिये मृदंग वीडा शंक और संदोवों सुन्दर बंदन वारों तथा अनेक रंगों के चित्रों से नंद मंदिर उद्भाशित होने लगा सड़के गलियां द्वार देहलियां दीवारे आंगन और वेदियां अर्थात चबूत्रे इन पर सुगंधित जलका छिड़काव करके सब और से वस्त्रों एव कि माला पहना दी गई थी उनके गले में घंठी और पैरों में मंजीर के जनकार होती थी उनकी पीट पर कुछ-कुछ लाल रंगी जूले उठाई गई थी इस ट्रकार समस्त गवों का श्रिंगार किया गया था उनकी पूच पीले रंग में रंग दी गई थी और उनके साथ बचडे भी थे उनके अंगों पर तरुणी इस्त्रियों के हाथों की चाप लगी थी हल्दी कुमकुम तथा विचेत्र धातुओं से वे चित्रित क की गई थी मोर पंक और पुष्पों से अलंग्रित तथा सुगंधित जल से अभीशिक्त धर्म धुरंदर मनोहर व्रिशब श्री नंदराय जी के द्वार पर इधर उधर शिशोबित हो रहे थे गवों के सफेद बचले सोने की मालाओं और मोतियों के हारों से विपूशित होकर इधर उधर उचलते कूदते फिर रहे थे उनके पैरों में भी मंजीरे बंदे थे नंदराय जी के यहां पुत्रोचव का समाचार सुनकर व्रिश भानू अपनी रानी कलावती अर्थात कीर्दिदा के साथ हाथी पर चड़कर नंद मंदिर में आए व्रज में जो नौ उपनन्द तथा छे व्रिश भानू थे वे सब भी नाना प्रकार की भेट सामगरी के साथ वहां आए वे सिरपर पगडी तथा उसके उपर माला धारण किये पीले रंग के जामे पहने केशों में मोर पंक और गुंजा बांधे तथा वन माला से विभूशित थे हाथो वाले तरुन और बिनामूच के बालक भी भाती भाती की भेट लेकर वहां आए बुढ़े लोग अपने हाथों में डंडा लिये और अपने साथ माखन दूद दही और घी की भेट लेकर नंद भवन में उपस्तित हुए वे सब आपस में व्रजराज के यहां से भरे हुए थे उन्होंने अपने द्वार पर आई हुए समस्त गोपों को तिलक आदी के द्वारा वितिवत सत्कार किया गोप बोले हे व्रजेश्वर हे नंद राज आपके यहां जो पुत्रोच्चव हुआ है वह संतान हींता के कलंक को मिटाने वाला है इस से बढ़कर परम मंगल की बात और क्या हो सकती है दैव ने बहुत दिनों के बाद आज आपको यह दिन दिखाया है हम लोग भी श्री नंद रंदन का दर्शन करके आज ग्रितार्थ हो जाएंगे जब आप दूर से आकर पुत्र को गोध में लेकर मोध पुर्वक लाल लड़ाते हुए हे मोहन कहकर पुकारेंगे उस समय हमें बड़ा सुख मिलेगा तब श्री नंद जी ने कहा कि हे बंधूं आप लोगों के आशिरवाद और पुन्य से आज यह आनंद दायक शुब दिवस प्राप्थ हुआ है मैं तो ब्रजवासी गोप गोपियों का आज्या पालक सेवक कि हे राजन श्री नंद राय जी के यहां पुत्र होने के अद्बुत समाचार सुनकर गोपियों के हर्स की सीमा न रही उनके हृदय उनके तन मन परमानंद से परिपूर्ण हो गए वे घर के सारे कामकाज ततकाल छोड़कर भेट सामगरी लिए तुरंत ब्रजराज के भव लुटाती चलती थी शिग्रता पुर्वक आने जाने से उनके वर्स्त्र आभूशन तथा केशों के बंधन भी डीले पड़ गये थे उस दशा में उनकी बड़ी शोबा हो रही थी जनकारते हुए नुपूर्ग, नए बाजुबंद, सुनहरे लहंगे, मंजीर, हार, मनिमा कुंडल, कर्धनी, कंठ सुत्र, हाथों के कंगन तथा भाल देश में लगी हुई बंधियों की नई नई छटाओं से उनकी छवी देखते ही बनती थी, हे नरेश्वर, वे सब की सब, राई, नोन, हल्दी के विशेश चुरुण, गेहु के आटे, पीली, सर्सों तथा जो आधी हाथों में लेकर बड़े लाड़ से लाला के मुख पर उतारती हुई उसे आशिरवात देती थी, फिर यह सब करके उन्होंने यशोदा जी से कहा, गोपियां बोली कि हे यशोदा जी, बहुत उत्तम, बहुत अच्छा हुआ, अहो भाग्य, आज परमसौ भाग्य का दिन है, आप धन्य है, और आपकी कोक भी धन्य है, जिसने ऐसे बालक को जन्म दिया, दिर्ग काल के बाद दैव ने आज आपके इच्छा पूरी की है, कैसे कमल जैसे नेतर है इस शाम सुंदर बालक के, कितनी मनोहर मुस्कान है इसके होठों पर, बड़ी संभाल के साथ इ तेरे उपर आपकी सदा ही बड़ी दया रही है, इसके बाद आप सबको भी दैव कृपा से ऐसी ही परम सुक की प्राप्ती हो, यह मेरी मंगल कामना है, बहिन रोहिणी तुम बड़ी बुद्धिमती हो, सब कार्य बड़े अच्छे धंग से करती हो, अपने घर आई हुई ये ब्रजवाशिनी गोपियां बड़े उत्तम कुल की है, तुम इनका पूजन स्वागत सतकार करो, अपनी इच्छा के अनुसार इन सब की मनो वाच्छा पूर्ण करो, श्री नारत जी कहते हैं कि हे राजन, रोहिणी जी भी राजा की बेटी थी, उनके हाथ तो सुभाव से ही दान शील थे, उस पर भी ये शोदा जी ने दान करने की प्रेरणा दे दी, फिर क्या था, उन्होंने अत्यंत उदार चित्त होकर दान देना आरंब किया, उनकी अंग कांती गौर वर्ण की थी, शरीर पर दिव्यवस्त्र शोभा पाते थे, और वे रत्न में आभूश बजने लगे, बड़े जोर जोर से जैजैकार की ध्वनी होने लगी, उस समय गोप, दही, दूद और घी से तथा गोपांग गनाये ताजे माखन के लौंदों से एक दूसरे को भिगोने और उच्चस्वर से गीत गाने लगी, अब तो नंद भवन के बाहर और भीतर, सब और दही की कीच मच गई, उसमें बूढे और मोटे शरीर वाले लोग फिसल कर गिर पढ़ते थे और दूसरे लोग खूब ताली पीट-पीट कर हसते थे, हे महराज वहाँ जो पौराणिक सूत, वन्शों के प्रसंशक मागध और निर्मल बुद्धी वाले तथा अवसर के अनुरूप बाते कहने वाले बंदी जन पधारे थे, उन सबको नंदराय जीने प्रत्यक के लिए अलग-अलग एक-एक हजार गउवे प्रदान की वस्त्र आभूशन, रत्न, घोड़े और हाथी आदी सब कुछ दिये गए, समस्त बंदियों तथा मागध जनों को धनी गो उप्ती सी दिखाई देती थी, उन्हें पाने की इच्छा वहां किजी के भी मन में नहीं होती थी, उस समय सनत, कुमार, कपिल, शुक और व्यासादी को तथा हंस, दत्तात्रेय, पुलस्त और मुझ अर्थात नारद को साथ लेकर ब्रह्मा जी वहां गए, ब्रह्मा जी का तत्त सुवर्ण के समान था, उनके मस्तकों पर मुकुड तथा कानों में कुंडल जगमगा रहे थे, वे वेद करता चतुर्मुक ब्रह्मा हंस पर आरूड होकर संपुण दिगमंडल को देदिप्यमान करते हुए वहां आये थे, उनके पीछे भूतों से घिरे हुए व्रि वाहन चंद्रमा, बकरे पर बैठे हुए अगनी देव, मगर पर आरूड होकर वरूण देव, मयूर वाहन कार्तिकेय, हंस वाहिनी सरस्वती, गरूड आरूड लक्ष्मी, सिंग वाहिनी दुर्गा तथा गोरूप धारिनी प्रित्वी जो विमान पर बैठी थी, ये सब व देवता वानर पर और बुध्य देवता भास नामक पक्षी पर चड़कर वहां पतारे थे, काले म्रिग पर बैठे ब्रिहश्पती, गवय पर चड़े हुए शुकराचारे, मगर पर आरूड होकर शनिदेव, और उट पर आरूड होकर सिंगी का कुमार राहु, ये सभी ग् बाल सुर्यों के समानते जस्वी थे, नंद मंदिर में पतारे, वहां बड़ा कोला हल मच रहा था, वह नंद भवन जुन्ड के जुन्ड गोपों और गोपियों से भरा हुआ था, देवता लोग वहां पहुच कर क्षण भर रुके और फिर चले गए, बाल रूपधारी पर प्रफूनतं पर्मात्मा साकषात भगवान श्रीक्रिश्ण को देख कर उने मस्तक नवाकर, देवताओं ने उस समय उनका उत्तम स्तवन किया, ब्रह्मा आधी सब देवता, रिशियो सहित, वा स्रीक्रिश्ण का दर्शन कर के, प्रेम विवल होकर और हर्स विभोर होकर, अ अगर आपको ये कथा पसंद आती है तो वीडियो को लाइक की बना तो बिल्कुल नहीं जाना है। कमेंट बॉक्स में राधे राधे जरूर लितना है। और हाँ, अगर कथा पसंद आई हो तो वीडियो को शेर भी जरूर कीजेगा। और अब आप सुनेंगे श्री नारायण कवच, जिसके सुनने मातर से भगवान श्री हर विष्णु की असीम क्रिपा आपको प्राप्थ होगी। श्री नारायण कवच, भगवान श्री हरी गरूर जी की पीट पर अपने चरण कमल रखे हुए हैं। अडिमा आधी आठों सिध्या उनकी सेवा कर रही हैं और आठ हाथों में शंक, चक्र, ढाल, तलवार, गदा, बाण, धनुष और पाश, अर्थात, फंदा, धारन किये हुए हैं। वेही ओमकार स्वरूप प्रभू, सब प्रकार से, सब ओर से मेरी रक्षा करें। मज्सिमूर्थी भगवान जल के भीतर जलतंतुओं से और वरुण के पास से मेरी रक्षा करें। माया से ब्रह्मचारी डूप धारन करने वाले वामन भगवान स्थल पर और विश्वरूप स्रित्रिविक्रम भगवान आकाश में मेरी रक्षा करें। जिनके घोर अट्टहास करने पर सब दिशाएं गोंज उठी थी और दैत्य पत्नियों के गर्ब गिर गये थे। वे दैत्य यूथपतियों के शत्रु भगवान ड्रिसिम्म, किले, जंगल, रणभूमी आधिविकट स्थानों में मेरी रक्षा करें। अपनी दाढ़ों पर प्रित्वी को उठा लेने वाले यग्यमूर्दी वाराह भगवान मार्ग में परशुरामजी परवतों के शिखरों पर और लक्षमणजी के सहित भरत के बड़े भाई भगवान रामचंद्र प्रवास के समय मेरी रक्षा करें। भगवान नारायन मारण मोहन आदि भयंकर अभिचारों और सब प्रकार के प्रमादों से मेरी रक्षा करें। रिसी स्रेष्ट नर्ग गर्व से योगेश्वर भगवान दत्तात्रे योग के विग्णों से और त्रिगुणादी पती भगवान कपिल कर्म बंधन से मेरी रक्षा करें। परम रिसी सनत कुमार काम देव से हैगिरिव भगवान मार्ग में चलते समय देव मूर्थियों को नमस्कार आदि न करने के अपराद से और देवर्शी नारद सेवा पराधों से और भगवान कच्छप सब प्रकार के नर्कों से मेरी रक्षा करें। भगवान धन्वंत्री कुपत्य से जी तेंद्र भगवान रिशब देव सुख दुख आदी भै दायक द्वंदों से यग्य भगवान लोकापवाद से और बलराम जी मनुष्य कृत कष्टों से और श्री सेस जी क्रोध वश नामक सर्पों के गणों से मेरी रक्षा करें। भगवान श्रीकिष्ण द्वयपायन व्यास जी अज्ञान से तथा बुद्ध देव पाखंडियों से और प्रमाच से मेरी रक्षा करें। धर्म रक्षा करने वाले महान अवतार धारन करने वाले भगवान कलकी पाप बहुल कलिकाल के दोशों से मेरी रक्षा करें। प्रातेहकाल भगवान केशव अपनी गदा लेकर, कुछ दिन चड़ जाने पर भगवान गोविंद अपनी बासुरी लेकर, और दो पहर के पहले भगवान नारायन अपनी तीक्षण सक्ती लेकर, और दो पहर को भगवान विश्णू चक्रराज सुदर्शन लेकर मेरी करें और सायंकाल में ब्रह्मा आधी त्रिमूर्थिधारी माधव सुर्यास्त के बाद रिशी केस अर्ध रात्री के पुर्वतता अर्ध रात्री के समय अकेले भगवान पद्मनाव मेरी रक्षा करें रात्री के पिछले प्रहर में श्रीवत्च लांचन श्री हरी उशाकाल म खड़कधारी भगवान जनार्दन और सुर्योदे से पुर्वेश्टी दामोदर और संपुर्ण संध्याओं में काल मूर्थी भगवान विश्वेश्वर मेरी रक्षा करें है सुदर्शन आपका आकार चक्र रत के पहिये की तरह है आपके किनारे का भाग प्रलयकालिन अग से जला दीजिए जला दीजिए हे कौमुद की गदा आपसे छूटिने वाली चिंगारियों का स्पर्स वच्र के समान असाई है आप भगवान अजित की प्रिया हैं और मैं उनका सेवक हूँ इसलिए आप कुश्मांड विनायक यक्ष राक्षस भूत और प्रेतादी ग्रह को अभी कुचल डालिये कुचल डालिये तथा मेरे शत्रों को चूर चूर कर दीजिए हे शंक स्रेष्ट आप भगवान श्रेकृष्ण के फूँकने से भयंकर शब्द करके मेरे शत्रों का दिल दहला दीजिए एवं यातुधान, प्रमत, प्रेत, मात्रिका, पिशाच चिन भिन कर दीजिए भगवान की प्यारी ढाल आप में सैक्डों चंद्राकार मंडल है आप पाप द्रिष्टी पाप आत्मा शत्रूओं की आखे बंद कर दीजिए और उन्हें सदा के लिए अंधा बना दीजिए सुर्य आधिक्रह, धूम केतू, पुछल तारे आधि केतू दुष्ट मनुस्य, सर्प आधि रेंगने वाले जन्तू, दाढ़ों वाले हिंसक पशू, भूत प्रेत आधि तथा पापी प्राणियों से हमें जो जो भै हो और जो हमारे मंगल के विरोधी हो, वे सभी भगवान के नाम, रूप तथा आयूधों का कीर्थन करने से ततकाल लश्ठ हो जाएं, ब्रिहद रथंतर आधी साम वेदिय स्तोत्रों से जिनकी स्तूति की जाती है, वे वेद मूर्ती भगवान गरूर और विश्वक सेंजी अपने नामों चारण के प्रभाव से हमें सब प्रकार की विपत्तियों से बचाएं, श्रीहरी के नाम, रूप, व भगवान ही है, इस सत्य के प्रभाव से हमारे सारे उपद्रव नश्ठ हो जाएं, जो लोग ब्रह्म और आत्मा की एकता का अनुभव कर चुके हैं, उनकी द्रिष्टी में भगवान का स्वरूप समस्त विकल्पों से रही थे, भेदों से रही थे, फिर भी वे अपनी माय शक्ती के द्वारा भूशन, आयुधोर, रूप नामक शक्तियों को धारन करते हैं, यह बात निश्चित रूप से सत्य है, इस कारण सर्वग्य, सर्व व्यापक, भगवान श्री हरी, सदा सर्वत्र सब स्वरूपों से हमारी रक्षा करें, जो अपने भयंकर आट्टाहास से सब लोगों के भय को भगा देते हैं, और अपने तेज से सब का तेज ग्रश लेते हैं, वे भगवान रिसिम्म, दिशा विदिशा में, नीचे उपर बाहर भीतर सब ओर से हमारी रक्षा करें, हे देवराज इंद्र, मैंने तुम्हें यह नारायन कवच सुना दिया है, जिसको भी अपने नेत्रों से देख लेता है, अत्वा पैर से छू देता है, ततकाल समस्त भायों से वो मुक्त हो जाता है, जो इस वैशनवी विद्या को धारन कर लेता है, उसे राजा, डाकू, प्रेत, पिशाच आदी और बागादी हिंशक जीवों से कभी किसी प्रकार प्राचीन काल की बात है, एक कौशिक गौतरी ब्रामभन ने इस विद्या को धारन करके योग धारना से अपना शरीर मरू भूमी में त्याग दिया, अब जहां उस ब्रामभन का शरीर पड़ा था, उसके उपर से एक दिन गंधर्वराज चित्ररत अपनी इस्त्रियों के स विमान पर बैठ कर निकले, वहां आते ही वे नीचे की और सिर्किये विमान सहित आकास से प्रिथ्वी पर गिर पड़े, इस घटना से उनके आचरे की सीमा न रही, जब उन्हें बाल खिल्य मुनियों ने बतलाया कि यह नारायन कवश धारन करनी का प्रभाव है, तब उन् इस नारायन कवश को समय पर सुनता है और जो आदर पूर्व किसी धारन करता है, उसके सामने सभी प्राणी आदर से जुक जाते हैं, और वह सब प्रकार के भयों से मुक्त हो जाता है, हे परिक्षित, शत्यक्रतु इंद्र ने आचारी विश्वरूप जी से यह वैशनेव व्रिंद वंदिते त्रिलोक शोक हारिळी प्रसन्वत्र पंक जेनि कुंज भूविलासिनी व्रजेंद्र भानु नंदिनी व्रजेंद्र सुनु संगते कदाकरी स्यसीहमाम कृपाक टाक्ष भाजनम् अशोक व्रिक्ष वल्लरी वितानमंड पस्थिते प्रवाल बाल पल्लव प्रभारुणांध्रिको मले वराभय स्फुरत करे प्रभूत संपदालये कदाकरी स्यसीहमाम कृपाक टाक्ष भाजनम् अनंग रंग मंगलं प्रसंग भंगुरं भुवाम सविब्रमं ससंप्रमं द्रिगंत बाण पातने निरंतरं वशीकृत प्रतीत नंद नंदने कदाकरी स्यसीहमाम कृपाक टाक्ष भाजनम् तडित्सुवर्ण चंपक प्रदिप्त गौर विग्रहे मुख प्रभा परास्त कोटि सार देंदु मंडले विचित्र चित्र संचरत्च कोर शावलोचने कदाकरी स्यसीहमाम कृपाक टाक्ष भाजनम् मदोन्मदादि योवने प्रमोदमान मंडिते प्रियानुराग रंजिते कलाविलास पंडिते अनन्य धन्य कुंज राज्य काम केली कोविदे कदाकरी स्यसीहमाम कृपाक टाक्ष भाजनम् अशेश हाव भाव धीर हीर हार भूसिते प्रभूत शात कुम्ब कुम्ब कुम्बि कुम्ब सुस्तनी प्रसस्त मंद हास्य चुर्ण पुर्ण सोक्य सागरे कदाकरी स्यसीहमाम कृपाक टाक्ष भाजनम् मिरिणाल वाल वल्लरीत रंग रंग दोर्लते लताग्र लास्य लोल नील लोच नावलोकने लललुलन मिलन मनोग्य मुग्ध मोहिनाश्रिते कदाकरी स्यसीहमाम कृपाक टाक्ष भाजनम् सुवर्ण मल्ली कांचित त्रिरेख कम्बु कंठगे त्रिसुत्र मंगली गुण त्रिरत्न दिप्त दीधिते सलोल नील कुंतल प्रसून गुच्छ गुम्फिते कदाकरी स्यसीहमाम कृपाक टाक्ष भाजनम् नितंब भिंब लंब मान पुष्प मेखलागुणे प्रशस्तरत्न केंकिडी कलाप मध्य मन्जुले करिंद्र शुन्ड दंडिकाव रोह शोभ गोरुके कदाकरी स्यसीहमाम के पाकटाक्ष भाजनम् अनेक मंत्र नाद मंजुनू पुरार वस्खलत समाज राज हंस वंश निक्वडाति गोरवे विलोलहे मवल्लरी विडंब चारु चंक्रमे कदाकरी स्यसीहमाम क्रिपाक टाक्ष भाजनम् अनन्त कोटि विश्णू लोक नम्र पद्मजार्चिते हिमाद्रिजा पुलोम जाविरिंचे जावर प्रदे अपार सिध्धि रिधि दिग्ध सत्पदांगुली नखे कदाकरी स्यसीहमाम क्रिपाक टाक्ष भाजनम् मखेश्वरी क्रियेश्वरी स्वधेश्वरी सुरेश्वरी त्रिवेद भारतीश्वरी प्रमाण साषनेश्वरी रमेश्वरी क्षमेश्वरी प्रमोद काननेश्वरी व्रजेश्वरी व्रजाधिपे श्रिराधिके नमोस्तुते इतीम मद्भुतं स्तवं निशम्य भानु नंदिनी करोतु संततं जनं क्रिपाक टाक्ष भाजनं भवेत्त दैव संचित त्रिरूप कर्म नाशनं लभेत्त दाब्रजेंद्र सुनु मंडल प्रवेशनं जै जै श्री राधे जै जै श्री राधे ओम विश्वं विश्वर वचटकारो भूत भव्य भवत्रभू भूत कृत भृत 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 भाव भूत वाहन भूत आत्मा पर्मात्माच मुगतानां परमागती अव्यय पुर्शा साक्षी शेत्रग्यो अक्षर एवचा योगो योग विदामनेता प्रधान पुरुषेश्वरा नारसिंगव पूश्रीमान केशव पुरुषोत्तमा सर्व शर्व शिवस्थानुर भूदादिर निधर्व्यया संभवो भावनो भर्ता प्रभव श्वयंभू शंभू रादित्य पुस्कराक्षो महास्वन अनादि निधनोधाता विधाताधातो रुत्तमा अप्रमेयो रिशीकेश पद्मनाभो अमर प्रभु विश्वकर्मा मनुस्त्वस्थास्थास्था विरोध्रुव अग्राहिया शाष्वता क्रिष्णो डोहित अनुत्तमो दुराधर्ष अकृत अग्याकृतिरात्ममान सुरेश शर्णम्शर्म विश्वरेता प्रजाभव अहसंवत्सरो व्याल प्रत्यय सर्वदर्षन अजसर्वे स्वरसिध सिध्ध सर्वादिर्चुत विरिशाकपिरिमेयात्मा सर्वयोग विनीश्रित सर्व विद्भानुर विश्वक्सेनो जनार्दना वेदो वेद विद्वित व्यंगो वेदांगो वेद्वित कभी लोकाध्यक्ष सुराध्यक्ष धर्माध्यक्ष अकृताकृता चतुरात्मा चत्रुयोहस चत्रद्रष्टस चतुर्भुजा ब्राजिश्रुर्भोज न महा बुद्धिर महा वीर्यो महा शक्तिर महा द्युति अनिर्देश्य वपूश्रीमा अनिमे यात्मा महा दृत्रिक महिश्वासु महिभर्ता श्रीनिवास सतामगति अनिरुद्ध सुरानंदो गो विंदो गो विंदामपति मरीचिर्दमनो हंस सुपरणु भुजुकुत्तमा हिरण्य नाभ सुतपा पद्मनाभ प्रजापती अम्रित्यु सर्व दिक्सिंह संधाता संधिमानस्थिर अजोधूर मर्षड शास्ता विश्रुतात्मा असुरारिहा गुरुडगुर्त मोधामा सत्य सत्य पराक्रमा निमि सुप्रसादह प्रसन्नात्मा विश्वद्रिक विश्वभुग विभु सत्कर्ता सत्कृतह साधू जहनुर्ना रायनो नरह असंखियो अप्रमियात्मा विशिष्ट सिष्टकृत्चुवी सिध्धार्त सिध्ध संकल्प सिध्धिद सिध्धिसादनह वरिशाही विश्भ अम्रितान शुद्भवो भानु शश्विंदु सुरेश्वरा ओशधम जगता सेतु सत्यधर्म पराक्रमा भूत्भव्य भवन्नात पवन पावनो नला काम हा काम क्रितकांता काम काम प्रदह प्रभु युगादिकृत्यु गावर्तो नेकमायो महाशना अध्रिश्य अव्य धिर्धेष्टानम प्रमत्तह प्रतिष्टिता सकंद सकंद धरोधूर्यो वर्दो वायु वाहन वासुदेवो ब्रिहत्भानु रादिदेवा पुरंदर अशोकस्तार अनस्तार शूरसोर इर्जनेश्वरा अनुकूलह शतावर्त पद्मी पद्मनी भेक्षणा महिधरो महा भागो वेगवानमेदाशन वुद्भवाचो भणोु देवा स्री गर्भ परमेश्वर और अँगनुकूलह व्यवसायु व्यवस्थान सथान स्थान दोद्रुव परति परमस्पस्त पुष्ट असुभेक्षणा रामु विरामो विर्जो मार्गो नेयोनयो वीर शक्तिमताम्ज्रेष्टो धर्मो धर्मविदुत्तमा व्यकुंठ पुर्ष प्राण प्राणदः प्रणवा प्रितु इरन्यगर्भ शत्रुग्नो व्याप्तो वायुरुधोक्षजा रितु सुदर्शन काला परमेश्ठी परिग्रह उग्रह सम्वत्सरो दक्षो महेज्यस्चा क्रतूसत्रम सतामगती सर्वदर्शीव्यमुक्तात्मा सर्वग्यो ज्यानमुथ्तमाम सुवह्रतसुमुखसुष्वुष सुखद सुहृत मनोहरोईटक्रोधू वीर बाहुर विदारण स्वापनास्वव सोव्यापी नेकात्मानेक कर्मकृत बत्सरोवास उुत्तरो गोपतिर्गोपता, ज्यान गम्यापुराधना, शरीर भूत भूत भूरित्भोग्ता, कपिंद्रो भूरिदक्षिना सुमभो अमरित पहजोमा, पुरुजित पुरुसत्तमा, विनियोजय, सत्यसंधोदा शाह, सात्पताम्पती जीवो विनैता साक्षी मुकुंदो अमित विक्रमा, अम्भो निद्रनन्तात्मा महोदधी इशयोंतक, अजो महारह स्वाभाव्यो जितामित्र प्रमोधन, आनंदो नंदो नंदो नंद स्चत्य धर्मा अत्रि विक्रमा, महर्शी कपिला चार्य, कृतज्यो में दिनीपती, त्रिपदश्त्रि दशाध्यक्षो महाश्रिंग अक्रितांतक्रित, महावराहु गोविन्द सुखेण कनकांग दी, गुयो गभीरो गहनो गुप्तस्चक्र गदाधर, वेथा स्वांगो अजिता, कृष्णो द्रिढ संकर्शनो चुत, वरुणो बारुणो वरिक्ष, निर्वानम भेश जम्भिसक, सन्यास्कृच्छमा शांतो निष्ठा शांति ही परायनम, शुभांगा शांति दस्रष्टा, कुमुदा गुवलेशय, गोहितो गोपतिर गोप्ता, व्रिश भाग्चो अव्रिशाप्रिया, अनिवर्ति निव्रतात्मा संचेपताचे मिक्र श्रिव स्वक्षा श्रीवास, श्रीपती श्रीमतांबर, श्रीदा श्रीश श्रीनिवास, श्रीनिती श्रीविभावन, श्रीधर श्रीकर श्रेय, श्रीमान लोक तर्याश्रिया, स्वक्षा स्वंग, शतानंदो, नंदिर्जो तिर्गनेश्वर, विजितात्मा विधेया गर्तेश छिन्न संसिय उदेरण सर्व तक्षश शुर निशा शाष्वद अस्थिर भूझयो भूशनो भूतिर विशोक शोक नाशन अर्चिश भूज विशुद्धात्मा विशोधन अनिरुद्धो अप्रतिरत प्रद्युम्नो अमित विक्रमा काले नेमी निहावीरा शोरी सुर्जनेश्वरा त्रिलो कात्मा त्रिलो केश केशव केशिहारी कामदेव कामपाल कामी कांत गृतागमा अनिरदेशव पुर्विष्णोर वीरो अ ब्रहाम्भन्यो ब्रह्म jagdbrahm amori brahm Photos ब्रहा ग्योब्रांही रोल Death महाक्रमू महाकर्मा महातेजा महुरग महाकरतुरु महाय ज्वा महायक्जोय महाहवी स्तव्यस्तव प्रियस्तो त्रम् स्तुतीस्तो ताराणप्रिय पुरुन पुरईता maniac पुन्यकिरतिर नामया, मनुजवस्तिर्थकरो वसुरेता वसुप्रद, वसुप्रदो वासुदेव, वसुर्वसुमनाहवी, सत्गती सत्किर्ती सत्ता सत्भूती सत्परायन, शूर सेनो यदुस्रेष्ठ, सन्निवास, सुयामुन, भूतावासो वासुदेव, सर्वासुनि दर्पहादर पदो द्रिप्तो दूर्थरो था पराजित विश्वमूर्थिर महामूर्थिर दिप्तमूर्थिर मूर्थिमान अनेक मूर्थिर अभ्यक्त शत्मूर्थि शतानन एको नैक सवक किम यत्तत पद मनुत्तमं लोक बंधूर लोक नाथो माधुवो भक्त वस्ल प्रग्रहो निग्रहो व्यग्रो नैक श्रिंगो गतागरजा। महाहरदो महागर्तो महाभूतो महानिधी, कुमुदह कुंदरह कुंदह परजण्यपावनोनिल, अमृताशो अमृतवपु सर्वग्या सर्वतो मुख, सुलभ सुव्रत सिद्ध, शत्रुजी छत्रुतापन, न्यगरोधो दुमबरो अस्वस्त स्चाणुरांध्र निशूद भार भृतिकतितो योगी योगी ससर्व कामद आश्रम श्रमन चाम सुपरलो वायु वाहन धनुड़धरोर धनुडवेदो दंडोद मैइतादमा अपराजिता सर्वसहू नियंता अनियमोयमा सत्ववानसात्विक सत्य सत्य धर्म परायन अभिप्रयाया प्रियार होर्ह प्रि स्वस्तिदा स्वस्तिक्रिस्वस्ति स्वस्ति भुग स्वस्ति दक्षण रोद्रह कुंडली चक्रे विक्रम्यूर जेतिशाषन शब्दातिगा सब्दशह शिशिर अश्रवरीकर अक्रूरह पेश लोदक्षो दक्षण चमिनामवर विद्वतमोवित भय पोन्यशमन कीर् उत्तारणोदुस्कृतिह, पुन्योदुस्व, प्रनाशन, वीरहारक्षण संतो जीवनह पर्यवस्तित, अनंत्रूपो अनंत्तस्रिट जित्मन्यूर भयापह, चत्रश्टो गभिरात्मा विदिशो व्यादिशो दिश, अनादीर भूर्भु ओलक्ष्मी, स्वीरो रुचि और अब आप सुनेंगे श्रीत तुलसी चालीचा, श्रीतुलसी महरानी, करू विनै सिरनाय, जो मम हो संकट विकट, दीजे मात नशाय, नमो नमो तुलसी महरानी, महिमा अमितन जाय बखानी, दियो विष्णु तुमको सन माना, जग मे चायो सुयस महाना, विष्णु प्रिया जय जयति भवानी, तिहू लोक की हो सुख खान बगवत पूजा करे जो कोई, बिना तुम्हारे सफल न होई, जिन घर तव नहीं होय निवासा, उस घर कर ही विष्णु नहीं बासा, करे सदा जो तव नित सुमिरन, तेहिके काज होय सब पूरन कार्तिक मास महात्म तुम्हारा, ताको जानत सब संसारा, तव पूजन जो करे कुवारी, पावे सुंदर वर्शु कुमारी, करे जो पूजा नित प्रतिनारी, सुख संपति से होय सुखारी, बिद्धा नारी करे जो पूजन मिले भक्ति होवे पुल कितमन श्रद्धा से पूजे जो कोई भवनिदि से तर जावे सोई कथा भागवत यग्य करावे तुम बिन नहीं सफलता पावे चायो तब प्रताप जग भारी ध्यावत तुमें सकल चित धारी तुमी मात यंत्रं तंत्रन में सकल काज सिद्धी होवे छण में औश धिरूप आप हो माता सब जग में तव यश विख्याता देवरिशी मुनी और तप धारी करत सदा तव जै जै कारी वेद पुरानन तव यश गाया महिमा अगम पार नहीं पाया नमो नमो जै जै सुख कारनी नमो नमो जै दुख निवारनी नमो नमो सुख संपति देनी नमो नमो अग काटन चेनी नमो नमो भक्तन दुख हरनी नमो नमो दुष्टन मद चेनी नमो नमो भव पार उतारनी, नमो नमो परलोक सुधारनी, नमो नमो निज भक्त उबारनी, नमो नमो जन काज सवारनी, नमो नमो जै कुमति नशावनी, नमो नमो सब सुख उपजावनी जयती जयती जय तुलसी माई ध्याउं तुमको शीष नवाई निजजन जानी मोही अपनाओ बिगडे कारज आप बनाओ करूं बिनै मैं मात तुमारी पूरण आशा करहू हमारी शरण चरण कर जोरी मनाऊं निशदिन तेरे ही गुडगाउं करहूं मात अब मोपर दाया निर्मल होए सकल मम काया मांगूं मात यही बर दीजे सकल मनोरत पूरण कीजे जानू नहीं कचुनेम अचारा छमहूं मात अपराद हमारा बारह मास करे जो पूजा तासम जग में और नहीं दूजा प्रथमही गंगा जल मंगवावे फिर सुन्दर शनान करावे चंदन अक्षत पुष्प चढ़ावे धूप दीप नैवेद्य लगावे करे आच मन गंगा जल से ध्यान करे रिदै निर्मल से पाठ करे फिर चालीसा की अस्तुति करे मात तुलसा की यह विधि पूजा करे हमेशा ताके तन नहीं रहे कलेशा करे मास कार्तिक का साधन सोवे नित पवित्र हुई जाही है यह कथा महा सुखदाई पढ़े सुने सो भवतर जाई यह श्री तुलसी चालीसा पाठ करे जो कोई गोविंद सो फल पावही जो मन इच्छा होई तुलसी चालीसा संपूड और अब आप सुनेंगे तुलसी महरानी की आरती हरी की पत्रानी नमो नमो तुलसी महरानी नमो नमो धन्य तुलसी पूरण तप कीनो शालिग राम की बनी पत्रानी नमो नमो तुलसी महरानी नमो नमो हरी की पत्रानी नमो नमो हरी की पत्रानी नमो नमो तुलसी महरानी नमो नमो धूपदीपने वेद्य आरती धूपदीपने वेद्य आरती पुष्पन की वरसा बरसानी नमो नमो हरी की पत्रानी नमो नमो तुलसा महरानी नमो नमो चपन भोग छत्ति सोव्यंजन बिन तुलसा हरी एक नमानी नमो नमो तुलसी महरानी नमो नमो हरी की पतरानी नमो नमो सभी सखी मैया तेरो यशे गावे भक्ति दाने दीजे महरानी नमो नमो तुलसा महरानी नमो नमो हरी की पतरानी नमो नमो प्रेम से बोलिए तुलसी मैया की जै दोस्तों अगर आप अपरा एकादिशी का वरत करते हैं तो अपरा एकादिशी वरत की वीडियो चैनल पर अपलोड हो चुकी है जरूर देख लीजिए और आज जेश्ट मास का बड़ा मंगलवार है तो बड़ा मंगलवार के दिन हनुमान जी की पूजा आरातना किस प्रकार से करें कौन सा उपाय करें इस विशे पर भी वीडियो अपलोड हो चुकी है आप चाहें तो उसे भी देख सकते हैं अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर पैस कर लीजिए अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो मिलती मैं आप से एगल वीडियो में तब तक के लिए जै श्री राधी